हेलो एवरीवन, आज मैं बात करने वाला हूँ कि क्या कोई मेथड्स हैं, क्या कोई सोचने के तरीके हैं, क्या हम कोई ना कोई तरीके से ऐसे जजमेंट stock market में trading के टाइम ले सकते हैं ताकि मेरे लॉस होने के चांसेस या तो ऐसे ट्रेड में मैं ना जाऊं जहां पे मेरे लॉस होने के चांसेस ज़्यादा हो। सो, मेरे काफ़ी साल के trading के एक्सपीरियंस से मैं आपको आज पांच ऐसी टेक्निक्स बताऊंगा, पांच ऐसे तरीके बताऊंगा, वहां पे थोड़ा जजमेंट लेके हम ऐसा बिल्कुल कर सकते हैं कि ऐसे खराब ट्रेड कि जहां पे ज़्यादा पॉसिबिलिटीज होती है लॉस होने की, उसमें हम ना जाए। ये वीडियो बनाने का रीज़न ये है कि stock market में क्या करना है उसके लिए तो आपको दस हज़ार वीडियोस मिल जाएंगे, पचास हज़ार लोग आपको मार्केट में मिल जाएंगे जो बोलेंगे ऐसा करो वैसा करो, बट क्या नहीं करना है, स्पेशली लॉस मैनेजमेंट, उसके बारे में आपको बहुत ही कम इंफॉर्मेशन जानकारी मिलेगी। और ये जो वीडियो मैं आपको बोलने वाला हूँ, स्पेशली अगर आप न्यू ट्रेडर हो, चाहे आप कैश में इक्विटी trading कर रहे हो, चाहे फ्यूचर trading कर रहे हो, चाहे ऑप्शन trading कर रहे हो, कमोडिटी कर रहे हो, ये हर जगह पे लागू होगा। So without wasting any times, मैंने ये पांच पॉइंट्स मेरे लैपटॉप में नोट कर लिया ताकि मैं बात करते करते भूल ना जाऊं। Let's start with point number one. Point number one ये है कि take trades you will not regret. Take trades you will not regret. एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। जब मैंने मेरी trading की जर्नी स्टार्ट की थी तो जब मार्केट खुलता है तो एक्साइटमेंट में काफ़ी सारे ट्रेड में ले लेता था, एंड then I realise कि अरे यार मैंने ट्रेंड तो चेक किया नहीं, अरे मैंने ये जो ब्रेकआउट हो रहा था वो तो चेक किया नहीं, अच्छा मैंने आज ये तो चेक किया नहीं कि आज इस कंपनी का रिजल्ट आने वाला है। तो क्या होता है कि काफ़ी सारा होमवर्क नहीं करता था मैं, काफ़ी सारी चीज़ें मैं चेक नहीं करता था अलग अलग टाइम फ्रेम पे। होता यह है कि जैसे ही मैं ट्रेड लेता था उसके पाँच दस मिनट बाद वही ट्रेड मुझे पेन दे देता था। तब मुझे पता चलता था अरे यार ये तो मैं गलत कर बैठा। और फिर क्या होता है, लॉस बुक करो, कम प्रॉफिट में एग्जिट हो जाओ, एवरेजिंग करो, ये करो, तब जाके माइंड शांत होता है। इससे क्या पता चलता है बताए कि मैं ऐसा ट्रेड लेता ही क्यों हूं कि जहां पे मुझे दस मिनट के बाद ही रिग्रेट शुरू हो जाए। हालांकि मेरा ट्रेड तो ऐसा होना चाहिए ना कि I will be really happy कि मैं इस ट्रेड में गया, राइट, और अदरवाइज मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा। That is an outcome that as a trader we have to expect, right. ये बात बहुत समझने वाली है, ये बात बहुत सिंपल लगेगी, बट अगर आपका बिहेवियर ऐसा है कि एवरी now and then आप ट्रेड तो लेते हो पर उसके बाद आपको कुछ रियलाइज होता है कि अरे मैंने ये चेक नहीं किया, अरे ऐसा नहीं करना चाहिए था, अरे मैंने ये नहीं देखा, that means आपको अभी ट्रेडर बनने में बहुत टाइम लगने वाला है, राइट? एक अच्छा ट्रेडर वो होता है कि वो ट्रेड लेने के बाद वो रिग्रेट ना करे वो चीज़ की, राइट? और रिग्रेट आप कब नहीं करोगे? जब आपका होमवर्क सही होगा ना, तब आप रिग्रेट नहीं करोगे। You will be happy कि आपने ये ट्रेड लिया। ओके, सो ये पॉइंट नंबर वन है। Point number two, take trades on which you can accept good loss. इसका मतलब क्या है? stock market में लॉस होने वाला है। अगर आप stock market में यूट्यूब पे बैठ के ऐसा सर्च करोगे no loss strategy, no loss strategy, तो वो सब बातें सब कुछ नॉनसेंस है, ऐसा होना ही नहीं वाला है। Loss is a part of the process, ये हमारे ट्रेडिंग बिजनेस का एक पार्ट है। Your entire effort should be कि आप नेट टू नेट प्रॉफिट में निकलो, एक अच्छे खासे प्रॉफिट का परसेंटेज साल भर साल में बना लो। ये आपका एक लॉन्ग टर्म टारगेट होना चाहिए, राइट? अब यहीं से ही एक प्रॉब्लम शुरू होता है कि हम कैसे Loss making trade में घुसते हैं। हमें ऐसे ट्रेड लेने की कोशिश करनी चाहिए कि जहां पे अगर लॉस होता है हमें by any chance, so we will be still happy and will accept those kind of losses कि ये एक रीजनेबल लॉस है, अपॉर्चुनिटी थी, मैं अपॉर्चुनिटी को मिस करना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने ट्रेड लिया, और वन ऑफ द आउटकम है कि स्टॉप लॉस एक हिट होने वाला है, so I will be okay कि कोई बात नहीं, अगर ये चीज़ हाथ में आ जाती तो बहुत अच्छा प्रॉफिट होने वाला था, पर नहीं आई इसलिए एक लॉस हुआ है। So there is a cost of that opportunity which I am ready to pay. जब आपका माइंड ऐसा होगा ना, तब आप क्या करोगे बताएं? तब आप ये सब चीज़ें नहीं सोचोगे कि नो लॉस स्ट्रेटेजी मुझे मिल जाए, अरे मैं लॉस से डर रहा हूँ। ये लॉस के डरने में चक्कर में ही काफ़ी सारा लॉस हो जाता है कि हम या तो बहुत कॉशियस हो जाते हैं, राइट? सो जो ट्रेडर एक अच्छा लॉस एक्सेप्ट करने का स्टार्ट करेगा और ऐसे ट्रेड में जाएगा, वो बुरे लॉस से बच जाएगा। ये मेरा कहने का मतलब है, अंडरस्टैंड? पॉइंट नंबर थ्री में हम चले जाते हैं, avoid trading when you are confuse. जब आप कंफ्यूज हो तब ट्रेड मत लो। बहुत सिंपल बात है, बट इवन एक्सपीरियंस ट्रेडर भी इसमें आ जाते हैं। कई बार लेट से कि if I am option buyer या तो मैं हेज कर रहा हूँ और मैं चार्ट को रीड कर रहा हूँ, तो कई बार काफ़ी साल के एक्सपीरियंस होने के बाद भी मुझे ऐसा बोलना पड़ता है कि यार इस बार है ना ये मुझे चार्ट समझ में नहीं आ रहा अगले दो दिनों में, I don't have any answer. तो कई बार अरे अब तो इतने साल से ट्रेड कर रहे हो, आपके पास आंसर नहीं है, ऐसा होता है। मैं तो ऐसा बोलता हूँ कि stock market की दुनिया में या तो बिजनेस की दुनिया में ऐसे लोगों से आप जुड़ो जो कई बार आपको ऐसा बोलते हैं कि I don't know, मुझे पता नहीं मार्केट कहाँ जाएगा, या तो मुझे समझ में नहीं आ रहा इसलिए मैं ट्रेड नहीं ले रहा हूँ। ये I don't know is a sign of intellectuality, it's a sign of confidence कि मुझे आज पता नहीं चल रहा है। जो लोग ओवर कॉन्फिडेंट में होते हैं वो हमेशा मार्केट को फिगर आउट करने के चक्कर में पड़े रहते हैं, उनके पास हमेशा आंसर होता ही है। और ज़रूरी नहीं है कि मार्केट में आपके पास हर बार आंसर हो। जब मुझे चार्ट समझ में नहीं आ रहा है, जब मुझे मेरे दिमाग में ही कंफ्यूजन चल रहा है, why should I take a trade? Sit down. Market में बहुत अपॉर्चुनिटीज आएगी। सो what कि मेरे आजू बाजू 500 ट्रेडर है, उसको उसने फिगर आउट कर लिया कि आज क्या होने वाला है और उसने अपनी पोजीशन दिखा दी। Maybe they are more smarter than me, it's okay. मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है। जहां जहां पे कंफ्यूजन हो वहां वहां पे ट्रेड मत लो। डायरेक्टली ये कंफ्यूजन वाला पॉइंट है ना, पॉइंट नंबर 1 से भी रिलेट करता है कि अगर मैं कंफ्यूज हूं और मैंने ट्रेड ले लिया, चांसेस बहुत ज़्यादा है कि 10-15 मिनट में, आधे घंटे में वो ट्रेड को रिग्रेट करूंगा। ऐसा होता ही है because we are confuse. फिर ऐसा लगता है कि अरे यार कंफ्यूज तो था, कहाँ ट्रेड लेने की ज़रूरत थी। होता है ना ऐसा? एग्जैक्टली। अब बात करते हैं point number 4, don't wait until party is over. ये भी बहुत सारे ट्रेडर्स के साथ होता है। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बता रहा हूँ। कई बार ट्रेड करते करते हम इतने कॉशियस हो जाते हैं, हमारा माइंड इतना कैलकुलेटिव हो जाता है, हम इतना एनालिसिस कर बैठते हैं कि जहां पे अपॉर्चुनिटीज में ट्रेड मिल रहा था वहां पे हम नहीं लेंगे और बहुत लेट ट्रेड लेंगे। तो क्या हुआ पता है कि ऑलमोस्ट अभी पार्टी ओवर हो गई है, आप तब ट्रेड लोगे, तब क्या होगा पता है, अब मार्केट में वहां से प्रॉफिट बुकिंग शुरू होगा, या तो वहां से मार्केट कंसोलिडेट होगा, या तो वहां से मार्केट यू टर्न मारेगा। फिर आपको ऐसा लगेगा मार्केट आपको देख रहा है। बट नोटिस कि भाई maybe you are too cautious, आप जरा भी रिस्क लेना नहीं चाहते हो, या तो आपका अभी का चार्टिंग का नॉलेज इतना पॉलिश नहीं हुआ है कि you are able to identify the breakout और एक सही टाइम पे सही एंट्री में आप चले गए। सो, आप क्या करते हो, काफ़ी सारी चीज़ एनालिसिस, एनालिसिस करते हो, you become very cautious, और उसमें जब आप ट्रेड लेते हो तो आप थोड़ा लेट जाते हो, जहाँ पे जाना, फिर मूवमेंट ड्राई हो जाती है, मार्केट टर्न अराउंड कर जाता है, काफ़ी सारी अलग-अलग चीज़ें होती है। Then you will see के एक अच्छे मार्केट में भी सेम ट्रेड में भी लोगों को लॉस होता है। सी, ये सब चीज़ें ही बोली नहीं जाती, there are cases, ऐसा ट्रेडर के साथ होता है। अच्छे मार्केट में एक सही ट्रेंड में सही ट्रेंड के साथ ट्रेड लेने के बावजूद भी लॉस होता है, क्योंकि they have waited until the party is over. और उनको जब एक्सट्रीम कि भाई सभी तरह से सिग्नल मिल रहा है ना, मेरी आरएसआई भी बोल रही है, मेरी मूविंग एवरेजेस भी बोल रही है, मेरा फिबोनाची भी बोल रहा है, मेरी पैटर्न भी बोल रही है, अच्छा अब ट्रेड लो, तो अब तो बहुत देर हो चुकी है। And then you will say कि अरे यार ये मेरे साथ मार्केट में क्या हो रहा है। बट अंडरस्टैंड कि जहां पे थोड़ा रिस्क लेके आपको निकल जाना था वहां पे आप गए नहीं, राइट। तो ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जिसकी वजह से लॉस होता है पर डिस्कशन नहीं होता कहीं पे। पॉइंट नंबर 5 लास्ट, बहुत इंटरेस्टिंग है, majority is all mostly wrong.
Point number five, majority is mostly wrong. आप कई बार देखना stock market सबको शॉक कर देता है, इसलिए बोला जाता है कि मार्केट के सामने किसी की नहीं चलती। जब पूरी दुनिया नेगेटिव होके बैठती है ना, तभी मार्केट हाई पे हाई कई बार तोड़ता है, तभी मार्केट डाउन ओपन होके थोड़ा डाउन जाके सबके डाउन साइड के ट्रेड लेके अचानक ग्यारह साढ़े बारह बजे इतनी बड़ी कैंडल के साथ क्रॉस करेगा कि सबके स्टॉप लॉस की बैंड बच जाएगी। कई बार हर जगह से पॉजिटिव इंफॉर्मेशन आती है, चार्ट भी एक सही चीज बता रहा है, तो भी मार्केट टर्न अराउंड करके एकदम क्रैश हो जाएगा, राइट। छोटा मोटा करेक्शन दे देगा जो एक्सपेक्टेड नहीं होता है, राइट। मार्केट का नेचर ये है कि वो हमें कभी एक कंफर्टेबल जोन में नहीं आने देगा। That is the stock market and that's why I always say कि there is a mad elephant dancing in the stock market, जिसको आप कभी फिगर आउट हंड्रेड परसेंट कर ही नहीं सकते। उसके बस आर पार के मूवमेंट को आप प्रिडिक्ट कर सकते हो, एनालाइज कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट फिगर आउट नहीं कर सकते। सो बी वेरी अलर्ट कि जब मेजोरिटी कोई एक ओपिनियन दे रही है, चाहे न्यूज़ चैनल हो, चाहे यूट्यूब चैनल्स हो, चाहे सोशल मीडिया पेजेस हो, चाहे ट्विटर हो, जब मेजोरिटी एक तरफ चली जाए ना, बी वेरी कॉशियस। और आप ये टाइम टू टाइम अपनी डायरी में, अपने नोटपैड में नोट करना, हमेशा ऐसा हुआ है, मेजोरिटी अगर एक साइड बोल रही है ना, बी वेरी वेरी कॉशियस। इसकी वजह से काफ़ी सारे ट्रेडर्स फंस जाते हैं, right. And then nobody is going to help you out. आप जिसको भी फॉलो कर रहे हो, को-, कोई आपको हेल्प नहीं करने वाला। तो मैंने ये पांच ट्रेड बोले, पांच पॉइंट्स बोले, उस पॉइंट को ध्यान रख के उसमें से जजमेंट लेके कैसे हम Loss making trades में ना फंसे, कैसे हम ऐसे ट्रेड में ना फंसे जिसको मैं एक एक्सपीरियंस के बेस पे जजमेंट लेके मैं उसको अवॉइड कर सकता था, राइट। सो मैं इसको फटाफट समराइज कर देता हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेना हो या तो आपको एक रिवाइज करना हो तो आप कर सको। Point number one, take trades you will not regret. Point number two, take trades on which you can accept good losses. Point number three, avoid trading where you are totally confused. Point number four, don't wait until the party is over. And point number five, majority is mostly wrong. अगर आप नए ट्रेडर हो, काफ़ी सारी चीज़ें शायद समझ में ना आए, because आपने स्टेप नंबर वन, टू, थ्री इस तरह से सीखा होगा। जब आप थोड़ी ठोकरें खाओगे, stock market का एक वाइल्ड नेचर पता चलेगा ना, then you will understand this point. तो अगर आप नए हो तो इसको तो लिख के रखो, स्क्रीनशॉट ले लो। और अगर आप मेरे साथ Whatsapp में जुड़ना चाहते हो for a longer time, for, for any guidance और any issues that you are facing, most welcome.
बाकी मेरी APP DOWNLOAD कर लेना, मैं बहुत इंटरेस्टिंग अपडेट वहाँ पे देता हूँ। आई होप कि ये जो वीडियो है और ये जो मेरा डिस्कशन है आपके trading में थोड़ी बहुत प्रैक्टिकल वैल्यू डालेगा, इनसाइट्स कुछ डालेगा आपके trading के बिहेवियर में। बाकी मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए wish you lots of love and happiness. Thank you, thank you very much. दोस्तों, अगर आप एक ऐसे ट्रेडर हो जिसको TIPS और SHORTCUTS नहीं चाहिए, बट आप सीरियसली STOCK MARKET में आगे बढ़ना चाहते हो, अपने और अपने फैमिली के लिए इनकम अर्न करना चाहते हो, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। मैंने स्टार्ट किया हुआ है बैंक निफ्टी वर्कशॉप और काफ़ी सारे trading सिस्टम्स। ये दोनों की थीम है MENTORSHIP, क्योंकि मैं मानता हूँ कि STOCK MARKET में सफलता हासिल करने के लिए आपके पास कोई मेंटर होना चाहिए जो आपको सही राह दिखा सके, आपका हाथ पकड़ सके। तो आपकी काफ़ी सारी जर्नी ईजी भी हो जाएगी, बड़े-बड़े खड्डों में से भी बच जाओगे, अच्छी तरह से trading भी करोगे और लाइफ में आगे भी बढ़ सकोगे। तो अगर आपका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू पॉइंट है तो आप paisa to banega कि एप्लीकेशन आज ही डाउनलोड कर लो। वो एप्लीकेशन में आपको बैंक निफ्टी वर्कशॉप मिल जाएगा। वो उन ट्रेडर्स के लिए है जिनको आगे जाके बैंक निफ्टी में महारत हासिल करनी है। दूसरा कि ऑप्शन बाइंग सिस्टम मिल जाएगी, इंट्राडे सिस्टम मिल जाएगी, स्विंग trading सिस्टम मिल जाएगी, इन्वेस्टमेंट सिस्टम मिल जाएगी और हेजिंग सिस्टम मिल जाएगी। ये सिस्टम्स में स्ट्रेटेजीज के साथ साथ माइंडसेट पे कैसे वर्क करना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, ये 360 degree solution in terms of mentorship theme मैंने दिया हुआ है, ताकि बंदा पीछे ना हटे, बंदे को शॉर्टकट ना मिले। और साथ तो साथ मेरे साथ आप Telegram और WhatsApp में भी क्वेरीज और डाउट के लिए कनेक्ट रह सकते हो, ताकि कोई भी बंदे को एक सही राह मिले और सही तरीके से वो बंदा आगे आए। अगर आपका फोकस ये है तो आप paisa to banega के साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि मुझे भी ऐसे ट्रेडर के साथ जुड़ना अच्छा लगता है कि जिनमें पेशेंस है, जो सही तरीके से पैसा कमाना चाहता है और वो खुद बिलीव करता है कि नहीं उसको STOCK MARKET में मेंटर या कोच की ज़रूरत है। Paisa to banega कि एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, ना मिले तो आप मुझे WhatsApp भी कर सकते हो, मैं आपको वो लिंक दे दूंगा। See you soon.